प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
तीन दिसंबर बृहस्पतिवार। नबी यिर्मयाह का ग्रंथ अध्याय एक वचन संख्याएँ चार से नौ तक। प्रभु की वाणी मुझे यह कहते हुए सुनाई दी, माता के गर्भ में तुमको रचने से पहले ही से मैंने तुमको जान लिया। तुम्हारे जन्म से पहले ही मैंने तुमको पवित्र किया। मैंने तुमको राष्ट्र का नबी नियुक्त किया। मैंने कहा, आह प्रभु ईश्वर, मुझे बोलना नहीं आता, मैं तो बच्चा हूँ। परंतु प्रभु ने उत्तर दिया, यह ना कहो मैं तो बच्चा हूँ। मैं जिन लोगों के पास तुम्हें भेजूंगा तुम उनके पास जाओगे और जो कुछ तुम्हें बताऊंगा तुम वही कहोगे। उन लोगों से मत डरो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं तुम्हारी रक्षा करूँगा, यह प्रभु का कहना है। तब प्रभु ने हाथ बढ़ाकर मेरा मुख स्पर्श किया और मुझसे यह कहा, मैं तुम्हारे मुख में अपने वचन रख देता हूँ। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार आज का पवित्र सुसमाचार अध्याय दस वाक्यांश एक से नौ तक। इसके बाद प्रभु ने अन्य बहत्तर शिष्य नियुक्त किए और जिस जिस नगर और गांव में वे स्वयं जाने वाले थे वहां दो दो करके उन्हें अपने आगे भेजा।
उन्होंने उनसे कहा, फसल तो बहुत है, परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए फसल के स्वामी से विनती करो कि वह अपनी फसल काटने के लिए मजदूरों को भेजे। जाओ, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूँ। तुम न थैली, न झोली और न जूते ले जाओ, और रास्ते में किसी को नमस्कार मत करो। जिस घर में प्रवेश करते हो, सबसे पहले यह कहो, इस घर को शांति। यदि वहाँ कोई शांति के योग्य होगा तो उस पर तुम्हारी शांति ठहरेगी, नहीं तो वह तुम्हारे पास लौट आएगी। उसी घर में ठहरे रहो और उनके पास जो हो वही खाओ पियो, क्योंकि मजदूर को मजदूरी का अधिकार है। घर पर घर बदलते ना रहो। जिस नगर में प्रवेश करते हो और लोग तुम्हारा स्वागत करते हैं, तो जो कुछ तुम्हें परोसा जाए वही खा लो। वहाँ के रोगियों को चंगा करो और उनसे कहो, ईश्वर का राज्य तुम्हारे निकट आ गया है। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। ख्रिस्त में प्यारे भाइयों और बहनों, 3 दिसंबर को माता कलीसिया यानी कि आज के दिन माता कलीसिया संत फ्रांसिस जेवियर का त्यौहार मनाती है। संत फ्रांसिस का जन्म 7 अप्रैल 1506 ईस्वी को स्पेन में हुआ। प्रारंभिक पढ़ाई के साथ-साथ फ्रांसिस मिशनरी कार्यों में भी रुचि रखते थे, इसलिए इग्नासियस ऑफ लोयोला के मिलने के बाद वे मिशनरी कार्यों में आगे बढ़ने के लिए कदम उठाते हैं। तत्पश्चात वे यीशु धर्म समाज में प्रवेश करते हैं, जिस्विट में प्रवेश करते हैं और एक पुरोहित बनते हैं। 7 अप्रैल 1541 में पुर्तगाल के राजा जॉन तृतीय और पोप की सहायता से वे भारत भेजे जाते हैं और 1542 में संत फ्रांसिस भारत गोवा में आते हैं और चारों तरफ मिशन कार्य को शुरू करते हैं। इसके बाद वे मलाया प्रायद्वीप जाते हैं, वहाँ पे यीशु मसीह का प्रचार करते हैं, ईसाई धर्म का प्रचार करते हैं और उसी वक्त जापान के एक युवक से मिलते हैं और जापान के युवक भी संत फ्रांसिस से, उनके वचनों से काफ़ी प्रभावित हुए और दोनों के बीच एक रिश्ता मजबूत होने लगा। और इसके बाद संत फ्रांसिस जापान की ओर रवाना होते हैं उस युवक के साथ और जापान में तकरीबन ढाई साल तक लगातार वचन की घोषणा करते हैं उस युवक के सहायता से। और अंत में पुनः संत फ्रांसिस गोवा आते हैं और पुनः वचन की घोषणा करते हैं। इसके बाद चीन के लिए रवाना होते हैं। कारणवश चीन में ही उनकी मृत्यु हो जाती है। तो इस तरह से हम देखते हैं संत फ्रांसिस जेवियर निरंतर मिशन कार्य में रुचि रखे और अंत तक कार्य करते रहे। और कहा जाता है कि कम मिशनरी समय में बावन राज्यों में सुसमाचार का प्रचार किया। बावन राज्यों में सुसमाचार का प्रचार किया। इस तरह से हम देखते हैं वो एक महान मिशनरी, महान संत के रूप में जाने जाते हैं। क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, आज हम भी उस महान संत का त्यौहार मनाते हैं और इसलिए कलीसिया भी हमें पाठों के माध्यम से विचार करने के लिए मनन चिंतन करती है। आज के पहले पाठ हम नबी यिर्मयाह के ग्रंथ से पढ़ते हैं, अध्याय एक वाक्य चार से नौ तक। और वहाँ पे विशेष रूप से हम नबी यिर्मयाह के बुलावा के बारे में पढ़ते हैं। ईश्वर नबी यिर्मयाह को चुनते हैं, बुलाते हैं और नियुक्त करते हैं। विशेष करके हम पुराने व्यवस्थान में लगातार नबियों के बारे में पढ़ते हैं, नबियों के बारे में देखते हैं। ईश्वर अलग-अलग समय में नबियों को चुनते हैं, अलग-अलग समय में नबियों को बुलाते हैं। ईश्वर ऐसा क्यों करते हैं? जब इसके बारे में हम मनन चिंतन करते हैं तो हम पाएंगे कि ईश्वर खोए हुए लोगों को वापस लाना चाहते हैं नबियों के द्वारा। उत्पत्ति के ग्रंथ अध्याय एक वाक्य छब्बीस और सत्ताईस में जो बार-बार हम पढ़ते हैं, ईश्वर ने मनुष्यों को अपना प्रतिरूप और अपना सदृश बनाया। और जिस ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप और अपना सदृश बनाया, वो ईश्वर पवित्र, प्रेम, करुणामय और दयामय ईश्वर है। और मैं समझता हूँ कि हर एक विश्वासी को, हर एक व्यक्ति को इन्हीं चीज़ों से बनाया है, इन्हीं चीज़ों से, इन्हीं गुणों से भरा है। और हम उत्पत्ति के ग्रंथ अध्याय एक वाक्य अट्ठाईस में पढ़ते हैं, ईश्वर यह कहते हुए मनुष्यों को आशीर्वाद देते हैं, फलो फूलो और पृथ्वी पर फैल जाओ।
ईश्वर के कहने का अर्थ क्या है? उन्होंने हमें अधिकार दिया कि हम ईश्वर के सृष्टि का देखभाल करें। और दूसरा बात यह भी कहा कि जो प्रतिरूप हमें दिया गया है, अर्थात प्रेम, पवित्रता, दया, करुणा, उसको हम विस्तार करें, जग के कोने-कोने तक विस्तार करें। लेकिन हम देखते हैं जैसे ही मनुष्य धीरे-धीरे बढ़ते गए और मनुष्यों की संख्या में वृद्धि होती गई, वैसे वैसे पाप का भी वृद्धि होते गया। उत्पत्ति के ग्रंथ अध्याय 6 वाक्य 1 और 2 में पढ़ते हैं, जैसे जैसे मनुष्यों की संख्या बढ़ते गई वैसे वैसे पाप, अधर्म, कुकर्म, अपराध भी बढ़ते गया। इस तरह से मनुष्य ईश्वर के प्रतिरूप, ईश्वर के सदृश को खो दिया और वंचित हो गए। लेकिन ईश्वर की ओर से निरंतर अपने प्रेम को प्रकट करते हैं। इसलिए हम पढ़ते हैं नबी यिर्मयाह के ग्रंथ अध्याय 31 वाक्य 3 में ईश्वर कहते हैं, मैं आदिकाल से तुमको प्यार करते आ रहा हूँ, इसलिए मेरी कृपा दृष्टि निरंतर तुम पर बनी रहती है। मैं आदिकाल से तुमको प्यार करते आ रहा हूँ, अर्थात जब हम पाप में रहते हैं, जब हम दिशाहीन होते हैं, जब हम कुकर्म में रहते हैं, अधर्म में रहते हैं, ईश्वर निरंतर प्यार करते हैं और उस प्यार को नबियों के द्वारा प्रकट करते हैं। और इसलिए हमें बुलाने के लिए, हमें वापस लाने के लिए नबियों को चुनते हैं। आज के पाठ में हम लोगों ने देखा ईश्वर ने नबी यिर्मयाह को चुना और नबी यिर्मयाह के ग्रंथ अध्याय 1 वाक्य 5 में पढ़ते हैं, माता के गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुमको जान लिया, जन्म से पहले ही मैंने तुमको पवित्र किया और राष्ट्र का नबी नियुक्त किया। ईश्वर कहते हैं कि माता के गर्भ में रचने से पहले ही मैंने तुमको जान लिया, जन्म से पहले ही मैंने तुमको पवित्र किया और राष्ट्र का नबी नियुक्त किया। और इस बात को सुनकर नबी यिर्मयाह घबरा जाते हैं और कहते हैं कि मैं बच्चा हूँ, मैं बोल नहीं पाता। तब ईश्वर कहते हैं, ये मत कहो कि मैं बच्चा हूँ, मैं तुम्हारे मुख में अपने शब्दों को प्रकट करूँगा और तुम वही बोलोगे जो मैंने तुम्हें कहा है, मैं तुम्हें बताऊंगा। इसलिए डरो नहीं, और मैं तुम्हें जहाँ दिखाता हूँ, मैं तुम्हें जहाँ भेजता हूँ, मैं तुम्हें जिन लोगों के पास भेजता हूँ, जाओ और उन्हें कहो। इस तरह से नबी यिर्मयाह को तैयार करते हैं और ईश्वर नबी यिर्मयाह को उन लोगों के बीच भेजते हैं जो मूर्ति, मूर्ति पूजा करते थे, उन लोगों के बीच में भेजते हैं जो अत्याचार करते थे, उन लोगों के बीच में भेजते हैं जो पाप करते थे, उन लोगों के बीच में भेजते हैं जो अधर्म का कार्य करते थे और उनको चुनौती देते हैं, पश्चाताप करो, वापस लौट आओ, ईश्वर के पास लौट आओ।
क्रिस्त में प्यारे भाइयों और बहनों, मैं समझता हूँ कि ईश्वर एक एक व्यक्ति को बुलाते हैं, जैसे आज संत फ्रांसिस जेवियर को बुलाया, ठीक उसी प्रकार आज ईश्वर नबी यिर्मयाह को बुलाया। हमें भी बुलाते हैं, एक एक विश्वासी को बुलाते हैं, ताकि हम भी ईश्वर के कार्य को जगत में फैला सके, ईश्वर के कार्य को लोगों के बीच में फैला सके। आज के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु मसीह बारह शिष्यों के अलावा बहत्तर शिष्यों को नियुक्त करते हैं और जिस जगह पे यीशु जाने वाले थे वहाँ दो-दो करके शिष्यों को भेजते हैं। और हम लोगों ने देखा लूकास के सुसमाचार अध्याय दस वाक्य तीन में, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूँ। जब प्रभु यीशु मसीह ने अपने शिष्यों को दो-दो करके भेजने लगे तो उनसे यह कहा, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूँ। हम जानते हैं भेड़िया और भेड़ दोनों कट्टर विरोधी है। भेड़िया भेड़ों को देखते ही टूट पड़ता है। भेड़िया भेड़ों को देखते ही मार डालने के लिए तत्पर और तैयार होता है। भेड़िया भेड़ों को देखते हुए दबाने का प्रयास करता है। और आज प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, मैं तुम्हें भेड़ियों के बीच भेड़ों की तरह भेजता हूँ। कहने का क्या अर्थ है? प्रभु यीशु मसीह इन शब्दों के द्वारा, इन वचनों के द्वारा क्या बताना चाहते हैं? बताना ये चाहते हैं कि जब प्रभु यीशु मसीह हमें कार्यभार सौंपते हैं, ईश्वर के कार्य को करने के लिए सौंपते हैं, उस कार्य को करने के लिए हमें संकट, दुख और समस्या का सामना करना पड़ेगा। ऐसे समस्याओं का सामना करना पड़ेगा जिसके द्वारा हमें क्षति भी पहुंच सकती है, जिसके द्वारा हमारा जान भी जा सकता है, त्यागना पड़ सकता है। लेकिन अंत में कहते हैं, डरो नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आगे जब प्रभु यीशु मसीह अपने शिष्यों को भेजते हैं तो उन्होंने कहा, विशेष करके लूकास के सुसमाचार अध्याय दस वाक्य चार में पढ़ते हैं, तुम जा रहे हो, तुम अपने साथ कुछ भी नहीं लोगे, ना थैली, ना झोली, ना चप्पल, ना बैग इत्यादि। यानी कि खाली हाथ उस जगह पे जाने के लिए कहते हैं जहाँ पे वे हमें भेजना चाहते हैं। हमारे लिए, हम विश्वासियों के लिए एकमात्र सहायक यीशु और ईश्वर है, और इसलिए अंत में कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। लूकास के सुसमाचार अध्याय दस वाक्य नौ में पुनः प्रभु यीशु मसीह कहते हैं, जब तुम उस स्थान पे पहुंच जाओगे तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, इसके बारे में बताते हैं। रोगियों को चंगा करो और यह बताओ कि ईश्वर का राज्य निकट है। रोगियों को चंगा करो और यह बताओ कि ईश्वर का राज्य निकट है। जी हाँ, मैं मानता हूं कि एक-एक विश्वासी के लिए, एक-एक भक्त के लिए, जो ईश्वर कार्यभार सौंपते हैं वो यह कार्य है जो अपने शिष्यों को आज यीशु देते हैं। आइए आज हम विशेष रूप से प्रार्थना करें कि ईश्वर हमारे साथ रहे, यीशु हमारे साथ रहे, ताकि हम भी प्रभु यीशु मसीह के बुलाहट के मर्म को और गहराई तक समझ सकें। निर्गमन ग्रंथ अध्याय तीन में पढ़ते हैं, वहाँ पे ईश्वर नबी मूसा से कहते हैं कि मैंने अपनी जनता इज़राइल की कराह और उनकी वाणी को सुन लिया है, उनके दुखों को देख लिया है, उन पर जो अत्याचार हो रहा है उनको मैंने देख लिया है, इसलिए मैं तुम्हें फिरौन के पास में भेजता हूँ, जाओ और मेरी जनता को वहाँ से छुड़ाकर वापस ले आओ। और यही हमारा कार्य है। आज हम देखते हैं संसार में कितने सारे लोग अलग-अलग चीज़ों में फंसे हुए होते हैं। हम भी अलग-अलग चीज़ों में फंसे हुए होते हैं, सांसारिक मायामोह में, सांसारिक वस्तुओं में, दिखावा में, पहनावा में। लेकिन आज ईश्वर कहते हैं कि जाओ, ऐसे लोगों को वापस लेके आओ, वापस लेके आओ, अर्थात ईश्वर के पास लेके आओ। क्रिस्त में प्यारे भाइयों और बहनों, आइए आज जब हम इस बात पर मनन चिंतन करते हैं कि ईश्वर हमें बुलाते हैं और कार्यभार सौंपते हैं, तो हम प्रार्थना करें कि ईश्वर के कार्य हमारे लिए क्या है। जैसे ईश्वर ने संत फ्रांसिस जेवियर को जो दिशा निर्देश दिया और फ्रांसिस जेवियर ने उस मार्ग पर चलते हुए उस स्थान को प्राप्त किया जो आदिकाल से उनके लिए निर्धारित किया गया था, ठीक उसी प्रकार हम भी सत्य के मार्ग पर चलते हुए, धर्म के मार्ग पर चलते हुए, ईश्वर के कार्य को समझते हुए, अमल करते हुए अपने आप को ईश्वर के करीब लावें। आइए हम प्रार्थना करते हैं। ईश्वर हमारे साथ रहे, यीशु हमारे साथ रहे। हे ईश्वर, हम प्रार्थना करते हैं कि हमारे जो बुलावा है उसका मर्म को समझने में सहयोग दे। तूने हम लोगों को इसलिए बुलाता है ताकि हम आपके कार्य को विस्तार कर सकें। तो हमें इसलिए बुलाता है ताकि हम तेरे कार्य को संसार के कोने-कोने तक फैला सकें। तो हमें इसलिए बुलाता है ताकि हम ईश्वर के राज को इस संसार में प्रकट कर सकें। हे प्रभु, हमारे साथ रहना, यीशु हमारे साथ रहना, पवित्र आत्मा हमारे साथ रहना, ताकि इस कार्य को हम जिम्मेदारी के साथ कर सकें।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नयनों की ज्योति, अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।